अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो यूनिट हम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है reader theatre and literacy skills. और Literacy Skills में जो सबसे पहली स्किल हम देखेंगे उसका नाम है Fluency. सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि Fluency होती क्या है और हम कब कहते हैं कि कोई बंदा फ्लुएंट है, आ, उसकी डेफिनेशन क्या है। लेकिन उससे पहले हम ये देखते हैं कि Reader Theater का दो तीन फ़ायदे और क्या हैं। आ, क्योंकि Reader Theater के अंदर हमारे पास टेक्स्ट भी मौजूद है जिसको बच्चों को पढ़ना है या जो याद किया हुआ है उसे बोलना है और परफॉर्म करना है, तो आपके पास एक ये Literacy Theater है, एक लिटरेसी अप्रोच है, एक आपके पास एक जगह है जहां आप उनके अंदर Literacy स्किल डेवलप कर सकते हैं, रीडिंग की भी, स्पीकिंग की भी, और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की भी और स्पीकिंग कॉम्प्रिहेंशन की। So it's a combination of the performance जिसकी वजह से ये आप मैक्सिमम अपॉर्चुनिटी हम बच्चों को प्रोवाइड करते हैं जिसके अंदर उनकी रीडिंग Fluency जो है डेवलप हो सकती है और बेहतर हो सकती है। So now let's check it out कि Fluency होती क्या है। Uh, so we have over here is example कि it is a capacity to read aloud quickly, accurately and with appropriate expression. Uh, आप बावाज़ बुलंद पढ़ सकें बगैर किसी ब्रेक के। क्विकली का मतलब ये है कि समझ भी आ रहा हो और उसके अंदर ब्रेक्स भी ना हो और एक्यूरेटली पढ़ रहे हो, आपको पता चल जाए कि जी प्रोनाउंसिएशन क्या है इन वर्ड्स की और इनको कैसे अदा करना है, और उसके साथ साथ आपकी आवाज़ और आपके चेहरे के ऊपर वो एक्सप्रेशन मौजूद हो जो कि उस कहानी के अंदर चल रहा है या उस किरदार जो है वो उस चीज़ों को एक्सप्रेस कर रहा है, उसकी फीलिंग भी आपकी आवाज़ में सुनाई देनी चाहिए। सो, ना सिर्फ Fluency के अंदर ये इंपॉर्टेंट है कि आप एक्यूरेट पढ़ें, बल्कि ये भी इंपॉर्टेंट है कि आप इंटोनेशंस का इस्तेमाल करें जिसके अंदर आपकी आवाज़ का उतार चढ़ाव है। अगर गुस्से में है तो वो कैसी होगी और अगर मोहब्बत में है तो वो कैसी होगी, कहाँ कहाँ पोज ले रहा है आ, आपका राइटर कुछ आपको बताने के लिए, कुछ समझाने के लिए, और राइटर जो है किस तरीके से उसने वर्ड्स की अरेंजमेंट की है, दैट्स द सिंटैक्स, जिसके थ्रू आपको कोई स्पेशल या हिडन मीनिंग देना चाह रहा है, उसके सेंटिमेंट्स क्या हैं, उसकी टोन क्या है, ये तमाम चीज़ Fluency का हिस्सा है। सो Fluency का जो मेज़र करने का तरीका है बच्चों के साथ या बड़ों के साथ, उसका सबसे अहम ज़रिया है कि आप उसे बाआवाज़ बुलंद पढ़ें, जिसको हम कहते हैं रीड अलाउड, और it is a common activity जो टीचर्स जो हैं अर्ली ईयर्स की क्लासरूम में करते हैं और बच्चों को भी कहते हैं कि वो रीड अलाउड करें ताकि बच्चों की Fluency डेवलप हो सके। अब इसके अंदर हमारे पास कॉम्बिनेशन है कि ना सिर्फ बच्चे वर्बल एक्सप्रेशन देते हैं बल्कि उनको समझ भी आती है कि इस टेक्स्ट के अंदर क्या लिखा हुआ है, और वो उसको पढ़ते साथ ही समझ जाते हैं कि ये कौन सा टेक्स्ट है और ये कौन सा एक्सप्रेशन है। Reader Theater के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आती है वो है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस का फ़ायदा ये है कि बच्चे बार बार प्रैक्टिस करते हैं और एक चीज़ को रिपीट करते हैं, जिसकी वजह से उनकी स्पीड और Fluency जो है वो बेहतर होती चली जाती है और वो टेक्स्ट के बारे में उनकी अंडरस्टैंडिंग भी बेहतर होती चली जाती है।
Reader theatre के अंदर आप मल्टीपल टैलेंट्स जो हैं, मल्टीपल एबिलिटीज़ जो हैं वो पैदा करने की कैपेबिलिटी मौजूद है। आ, बच्चों के अंदर मल्टीपल टैलेंट्स और कैपेबिलिटी डेवलप हो सकती हैं। सो, वो बच्चे जो Reader Theater में हिस्सा ले रहे होते हैं और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहे होते हैं और रिहर्सल कर रहे होते हैं, डेफिनेटली उनकी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और Fluency दोनों बहुत बेहतर हो जाती है। अच्छा, अगर बच्चे छोटे हैं और वो पढ़ ना सकते हो तो फिर वो क्या करें? Reader theatre is such a best thing for them. उसके अंदर हम उनको मटेरियल प्रेजेंट करते हैं, हम उन्हें चीज़ें बार बार याद करवाते हैं, बार बार प्रैक्टिस करवाते हैं और एक्सप्रेसिव रीडिंग करवाते हैं और उनसे परफॉर्मेंस कराते हैं। तो अब वो बच्चे पढ़ तो नहीं सकते, लेकिन उन पोइम्स को, आ, उन कहानियाँ या छोटे छोटे डायलॉग्स को याद करके एक्सप्रेशन और जेस्टर्स के साथ परफॉर्म करते हैं। सो, ये आपका एक्सप्रेसिव रीडिंग स्टाइल हो जाता है। जैसे जैसे टीचर गाइड करता है वैसे वैसे बच्चे सीखते जाते हैं। तो Reader Theater एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आ, बच्चों में Literacy Skills डेवलप करने की, स्पेशली अगर वो अब अभी नॉन रीडर्स हैं और अभी उनको पढ़ने नहीं आया और वो टेक्स्ट नहीं पढ़ सकते। आ, तो इस तरीके से उन्हें किताबें भी मिल जाती हैं और टीचर्स की गाइडलाइन से उनको मॉडलिंग करने का चांस भी मिल जाता है।